हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और सभी को जितने भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जितने भी फैंस हैं हमारे चैनल और हमारी टीम की तरफ से आप सभी को मकर संक्रांति की ढेरों शुभकामनाएं। जी हाँ दोस्तों, और ये है लिखित परीक्षा शिक्षण कौशल पर आधारित मॉडल प्रश्न पत्र। इसमें प्रश्न है, नीचे स्थान दिया हुआ है, ये पेपर है और इसमें मैं आपको क्वेश्चन पढ़ूंगा, उसके बाद आंसर बताऊंगा। आप भी मेरे साथ अपना सही उत्तर देने की कोशिश करें और देखें कि इन प्रश्नों में से आपको कितने सही जवाब आते हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 122, पाठ प्रस्तावना कौशल का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों, जो पाठ प्रस्तावना कौशल होता है, इसका जो उद्देश्य होता है वो है शिक्षक द्वारा पढ़ाए जाने वाले पाठ का छात्रों से परिचय कराना। जी हाँ, यही पाठ की प्रस्तावना होती है। ठीक है, ये छात्रों के पूर्व ज्ञान पर आधारित होनी चाहिए, जो पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़े। ठीक है, ये पाठ प्रस्तावना का उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन है, खेल पर आधारित दो प्रमुख शिक्षण विधियों के नाम बताएं। तो दोस्तों, आप सबको पता होगा कि मॉन्टेसरी विधि और किंडरगार्टन विधि खेल पर आधारित दो प्रमुख शिक्षण विधियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के राज्य परियोजना कार्यालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश के राज्य परियोजना कार्यालय का मुख्यालय लखनऊ में स्थित है, जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, वहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, कक्षा तीन में पढ़ाई जाने वाली पाठ्यपुस्तकों की संख्या तथा नाम बताइए। कक्षा तीन में अगर आप प्राथमिक स्तर पर टीचर होने जा रहे हैं तो कक्षा तीन में पढ़ाई जाने वाली पाठ्यपुस्तकों की संख्या पाँच है। कलख, गिनतारा, रेनबो, हमारा परिवेश और संस्कृत पीयूषम। तो दोस्तों, ये इस तरह से आपको जवाब देना है। ई सी सी ई कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई तथा ई सी सी ई का पूरा नाम लिखिए। तो दोस्तों, ई सी सी ई कार्यक्रम की जो शुरुआत थी वो 2 अक्टूबर 1975 को हुई। ठीक है, और इसका जो पूरा नाम है वो है early child care and education. तो ये इसका सही जवाब है। चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 127 जो कि यहाँ पर है, पी मोस्ट कार्यक्रम के दो प्रमुख उद्देश्य लिखिए। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 127, पी मोस्ट कार्यक्रम का जो दो प्रमुख उद्देश्य है, पहला शिक्षकों में शिक्षण दक्षता की वृद्धि करना और दूसरा है दी गई सामग्री का कक्षा शिक्षण में प्रयोग करना।
क्वेश्चन नंबर 128, मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है, ये कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? तो दोस्तों मनोवैज्ञानिक की बात करें या विचारक की बात करें, दार्शनिक की बात करें, तो यहाँ पर ये कथन जो है वो स्वामी विवेकानंद का है कि मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। स्वामी विवेकानंद जो बहुत ही बड़े विचारक रहे हैं हिंदू समाज के, ये कथन उनका है। आगे चलते हैं, सुकरात ने शिक्षा को किस प्रकार से परिभाषित किया है, यानी शिक्षा की परिभाषा सुकरात के शब्दों में क्या है? तो इसका जो सही जवाब है वो है, शिक्षा का अर्थ है प्रत्येक मनुष्य के मस्तिष्क में अदृश्य रूप से विद्यमान संसार के सर्वमान्य विचारों को प्रकाश में लाना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, एन आई एम एच क्या है, ये किस शहर में स्थित है? तो दोस्तों national institute of miners health संस्थान नागपुर में स्थित है। एन आई एम एच का जो फुल फॉर्म होगा वो है national institute of miners health संस्थान। ठीक है, बाल मनोविज्ञान के सेक्शन में आते हैं। बाल विकास को प्रभावित करने वाले किन्हीं दो कारकों का उल्लेख कीजिए। तो बाल विकास को आप सबको पता है, वंशानुक्रम और वातावरण, ये दो ऐसे कारक हैं जो बाल विकास को प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वातावरण वह प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करती है, ये कथन किसका है? तो दोस्तों ये कथन जो है वो है एनास्टोसी। ओके, मैं आपको यहाँ पर लिख के दिखा रहा हूँ, एनास्टोसी, बड़ा टा है, टा के ऊपर ये है, उसके बाद एनास्टोसी ऐसे लिखा है। ये इनका जो है कथन है, आप सब देख सकते हैं। वातावरण वह प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करती है, ये कथन एनास्टोसी का है। चलिए यहाँ पर ये क्वेश्चन समाप्त होते हैं और आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे थे और आगे जीवन कौशल के कुछ और क्वेश्चन आएंगे, नोट्स आएंगे, ठीक है। तो आप सभी जो स्पेशल ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं उनके लिए मोबाइल नंबर है nine four five two two six seven four nine two. जी हाँ, स्पेशल नोट्स लगभग आ चुके हैं और ये बहुत जल्दी व्हाट्सएप ग्रुप स्पेशल में प्रोवाइड करवाए जाएंगे धीरे धीरे। जैसे कि आज आपको करंट अफेयर्स का और जीवन कौशल बाल मनोविज्ञान का दिया गया है। इसके बाद जो लोग नए हैं, अभी स्पेशल ग्रुप में नहीं ऐड हुए हैं, वो इस नंबर को सेव कर लें, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे, और व्हाट्सअप पर मैसेज करें, स्पेशल ग्रुप में जुड़ना है अपना नाम लिख करके, और उनको जुड़ने की प्रक्रिया व्हाट्सएप पर भेज दी जाएगी। फ़ीस कैसे सबमिट करनी है बता दिया जाएगा, क्योंकि उस ग्रुप में सिर्फ लिखित परीक्षा की तैयारी करने वाले छात्र हैं। उन छात्रों के बीच आपको एक माहौल मिलेगा। आपको कोई कन्फ्यूज़न है आप डिस्कशन कर सकते हैं ग्रुप में, क्वेश्चन पूछ सकते हैं और नोट्स पा सकते हैं। वहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी हल करवाया जाएगा, आपको कोचिंग करने की ज़रूरत नहीं है। जुड़ सकते हैं Exam Master टीम से और अपनी तैयारी को बना सकते हैं और बेहतर। चलिए दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो से मैं लेता हूँ विदा और आशा करता हूँ कि आप सभी को पसंद आया होगा। तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। Thank you so much.